Good morning children. Today we are going to learn how we can use thank you, a magic word thank you कि हम thank you word कैसे और कहाँ यूज़ करते हैं, कैसे कर सकते हैं। First is when someone is giving you gift. जब भी कोई आपको आपके बर्थडे पे आपको गिफ्ट देते हैं या फिर on any occasion like festival, कोई भी फेस्टिवल होता है जैसे दिवाली हो गया, आपको कोई गिफ्ट देता है तो आप उनको आगे से क्या बोलोगे? Thank you. And when someone is giving you best wishes, जब आपको कोई शुभकामनाएँ देते हैं, जैसे कोई फेस्टिवल है उसके लिए आपको बोलते हैं हैप्पी होली लाइक दिस. और जब आपको कोई आपके अच्छे काम के लिए या आपकी किसी सफलता के लिए आपको बधाई दे, ठीक है, या आपको कोई गुड लक बोले, तो भी आप उनको आगे से क्या बोलोगे? Thank you, आप उनका धन्यवाद करोगे। एंड एक चीज़ और होती है बच्चे, जब आप कभी रोड पे गिर जाते हो या आपको कहीं भी कोई हेल्प की ज़रूरत होती है तो कोई भी आपको आके हेल्प करता है, या फिर स्कूल में आपको कोई हेल्प करता है, जब भी आपको कोई चीज़ चाहिए आपको वो दे देते हैं। जब भी आपको कोई भी किसी भी तरह की हेल्प करता है तो आप उनको आगे से क्या विश क्या बोलोगे? Thank you. And at home, घर में क्या होता है, आप कई बार बीमार हो जाते हैं तो मम्मा पापा आपकी केयर करते हैं ना, so you should thankful to your parents. आपको एवरी डे मम्मा पापा को जो भी वो आपके लिए करते हैं उसके लिए thank you बोलना चाहिए। And you should thank you your teachers, क्योंकि टीचर्स आपको पढ़ाते हैं ना, आपकी कितनी हेल्प करते हैं, तो आपको उनको भी thank you बोलना चाहिए। Okay, wishing you a wonderful and blessed day.